नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम समझेंगे Lingaraj Temple Ordinance 2020 के बारे में, जो ऑलरेडी एक कंट्रोवर्सी बन चुका है, क्योंकि इस ऑर्डिनेंस के अगेंस्ट आया है Central Government. तो आज इस वीडियो में लिंगराज टेम्पल के बारे में बेसिक डिटेल्स हम जानेंगे और साथ-साथ में ये भी जानने की कोशिश करेंगे इस ऑर्डिनेंस में ऐसा क्या प्रोविजन है जो Central Government अपोज कर रहा है। शुरुआत करते हैं दोस्तों, Central Government Odisha गवर्नमेंट को ये बोला है, ओडिशा गवर्नमेंट का जो ऑर्डिनेंस है to bring the 11th century Lingaraj temple in Bhubaneswar and its associated temples under a special law, Odisha state assembly के लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस से बाहर है, क्योंकि ऑलरेडी 11th century Lingaraj temple and its associated temples जो है ancient monuments and archaeological sites and remains act 1958 में कवर्ड है। तो आप ऐसा कोई लॉ लेके नहीं आ सकता लिंगराज टेम्पल और इट्स एसोसिएटेड टेम्पल्स को अपने अंडर लाने के लिए, क्योंकि आपको पता है अगर स्टेट गवर्नमेंट और Central Government के बीच में कोई भी लॉ के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट होता है तो किसका लॉ प्रिवेल करता है? सेंटर का लॉ। अब दोस्तों लिंगराज टेम्पल के बारे में कुछ basic details. Lingaraj temple Ekamra Kshetra, old town, capital of Bhubaneswar में लोकेटेड है and it is one of the most prominent tourist attractions of Odisha and Odisha का one of the oldest temple भी है। कलिंगा आर्किटेक्चर यूज किया है टेम्पल कंस्ट्रक्शन में and kings of Somavamshi dynasty temple का कंस्ट्रक्शन कैरी आउट किया था। सोमवंशी डिनास्टी के बाद जो गंगा डिनास्टी आया उन्होंने भी इस टेम्पल का कंस्ट्रक्शन में कंट्रीब्यूट किया था। वैसे आपको पता होगा Ganga rulers Jagannath temple in Puri construct किए थे in the twelfth century and the style use to build the temple is Dwala style, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। नाउ इस टेम्पल को मेंटेन कौन करता है? इस टेम्पल का एक ट्रस्ट बोर्ड है और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो basically archaeological survey of India का ओवरऑल कंट्रोल है लिंगराज टेम्पल के ऊपर। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया एक इंडियन गवर्नमेंट एजेंसी है जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के साथ अटैच्ड है। इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? आर्कियोलॉजिकल रिसर्च करना और conservation and preservation of cultural historical monuments in the country. देश में जितने कल्चरल एंड हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं इन्हें कंसर्व करना, प्रिसर्व करना और प्रोटेक्ट करना आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का काम है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया 1861 में फाउंड हुआ था by Alexander Cunningham. Alexander Cunningham ASI का पहला डायरेक्टर जनरल भी थे। अब दोस्तों Central Government का AMASR Act 1958 के मेजर प्रोविजंस क्या है वो चेक करते हैं। It provides for preservation of ancient and historical monuments and archaeological sites and remains of national importance. मतलब देखिए इंडिया में जितने एंशिएंट एंड हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं और जितने रिमेन्स हैं नेशनल इंपॉर्टेंस का, उन सबको प्रिसर्व करने का प्रोविजन है AMASR Act 1958 के under. And it also provides for the regulation of archaeological excavations and protection of sculptures, carvings and other like objects. तो देखिए दोस्तों बेसिकली हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट जितने भी चीजें हैं उनका प्रिसर्वेशन, AMSR Act के अंडर लिखा हुआ है। एंड जितने भी आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशंस होता है देश में उसको रेगुलेट करने का भी पावर है इस एक्ट के अंदर। Now Archaeological Survey of India functions under the provisions of this act. तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को जितने पावर्स मिला है वो सब इस एक्ट से डिराइव्ड है। The act prohibits construction in prohibited area and area of 100 meters around protected monument. अगर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कोई भी एक मॉन्यूमेंट को प्रोटेक्टेड करके नोटिफाई किया है तो उस मॉन्यूमेंट के 100 मीटर रेडियस में कोई भी कंस्ट्रक्शन अलाउड नहीं है। इवन पब्लिक पर्पसेस के लिए भी कंस्ट्रक्शन परमिट नहीं करेगा ऐसे ही, एक्सेप्ट अंडर सर्टेन कंडीशंस। ठीक है, कुछ सर्टेन मतलब कुछ स्पेशल कंडीशंस में वो अलो कर भी सकता है, ये लिखा है। Now central government can extend the prohibited area beyond 100 metres also. अगर Central Govrt चाहे ये जो प्रोहिबिटेड एरिया है ना 100 मीटर्स का, उसे थोड़ा और भी एक्सटेंड कर सकता है, मतलब उधर भी कोई कंस्ट्रक्शन वो अलाउ नहीं करेगा। बेसिकली देखिए कोई भी प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट को प्रिजर्व करने के लिए ये सब किए जाते हैं। Now the iconic monuments in India like Taj Mahal, Ajanta caves, great stupa at Sanchi, Sun Temple of Konark, ये सारे ancient monuments of national importance है और ये सारे AMASR Act के अंडर प्रोटेक्टेड है। तो इसका मतलब ये है ये सारे मॉन्यूमेंट्स का जो कस्टोडियन है वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है। अब और एक अथॉरिटी के बारे में बताना था, नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी। ये अथॉरिटी भी AMASR Act के अंडर ही एस्टेब्लिश हुआ था। अगर कोई प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स के आसपास कोई पब्लिक पर्पस के लिए कोई कंस्ट्रक्शन कैरी आउट करना है तो नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी जो है वही परमिशन देगा। तो नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी को यह कन्विंस करना पड़ेगा कि वो कंस्ट्रक्शन उधर आना इतनी जरूरी है और उसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, मतलब वो कंस्ट्रक्शन उधर ही करना पड़ेगा करके नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी को कन्विंस करना पड़ेगा, तब जाके वो Central Govrt को रिकमेंडेशन भेजेगा। तो बेसिकली मेरा कहने का मतलब ये है, नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी के परमिशन के बिना आप कोई भी कंस्ट्रक्शन प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स के आसपास नहीं कर सकते हो। अब दोस्तों Lingaraj Temple Ordinance 2020 और सेंटर इसे अपोज क्यों कर रहा है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। वैसे दोस्तों Lingaraj Temple Ordinance 2020 के अंडर ऐसे कई सारी प्रोविजंस हैं जिसमें ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट को पावर्स मिल जाएगा लिंगराज टेम्पल को ओवरऑल कंट्रोल करने का। पर लिंगराज टेम्पल का ओवरऑल कंट्रोल एक्चुअली किसके पास है? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पास है, क्योंकि वो एक सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है। तो वही कॉन्फ्लिक्ट का बेसिक कारण है दोस्तों, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा के हिसाब से लिंगराज टेम्पल ठीक तरह से मेंटेन नहीं हो रहा है। इसलिए ही दिसंबर 2019 में भुवनेश्वर में एकाम्र क्षेत्र के अंदर जितने टेम्पल साइट्स है उन्हें होलिस्टिकली डेवलप करने का एक प्लान लेके आया था ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट 700 करोड़ का। और इस 700 करोड़ के अंदर काफी सारे प्रोजेक्ट्स प्लान था, like outer access road development, Lingaraj entry plaza, Bindusagar revival plan, parking space, heritage complex, development of amenities for Kedar Gauri Mukteshwar complex, etcetera etcetera etcetera. तो ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट का इंटेंशन आप समझ गए ना। तो बेसिकली वो ये चाहते थे कि जितने एंशिएंट टेम्पल्स है उन्हें ठीक तरह से प्रिजर्व करना।
तो इसके बाद ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट एक ऑर्डिनेंस लेके आता है, Lingaraj, Lingaraj Temple Ordinance 2020। ये ऑर्डिनेंस के अंदर लिंगराज टेम्पल और जो 8 अदर टेम्पल्स हैं वो भी कवर्ड है। देखिए, So the ordinance proposed the formation of Lingaraj Temple Managing Committee with a full-time administrator looking after day-to-day affairs of the shrine. तो ऑर्डिनेंस का सबसे पहला प्रपोजल ये था, टेम्पल का डे टू डे अफेयर्स को मैनेज करने के लिए एक लिंगराज टेम्पल मैनेजिंग कमेटी होना चाहिए with a full time administrator. Basically एक सीनियर हिंदू आईएएस ऑफिसर चाहिए टेम्पल को मैनेज करने के लिए या फिर एडमिनिस्टर करने के लिए। ये सबसे पहला प्रपोजल था। दूसरा, टेम्पल के लिए एक फंड क्रिएट करना है, और ये फंड के लिए पैसे कहां से आएंगे? पैसे दोस्तों टेम्पल का काफी सारे मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टीज है, उससे जो इनकम डिराइव होगा ना, उससे वो फंड बनाएंगे। बात यह है दोस्तों, लिंगराज टेम्पल का कई सारे प्रॉपर्टीज है स्टेट भर में, अराउंड 1500 एकर्स ऑफ प्रॉपर्टीज है लिंगराज टेम्पल के पास, और ये प्रॉपर्टीज में मैक्सिमम ऑलरेडी एंक्रोच्ड है। आप देखिए, ऐसे ही कंट्रोल कर रहा है टेम्पल को, पर ऐसे ही ये सारे एंक्रोचमेंट्स के बारे में कुछ कर नहीं पा रहा है। तो स्टेट गवर्नमेंट ने ये बोला कि हम इस स्पेशल लॉ से श्री लिंग-, लिंगराज टेम्पल का कंप्लीट फंक्शनिंग मैनेज करेंगे, क्वालिटी फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे पिलग्रिम्स, डिवोटीज एंड वर्शिपर्स के लिए। हम इस कमेटी को ऐसा पावर देंगे कि एंशिएंट टेम्पल के जितने प्रॉपर्टीज है उन्हें 100% सेफगार्ड करने का। तो देखिए दोस्तों, कुल मिला के बात यह है, ऐसे का कंट्रोल में है लिंगराज टेम्पल, पर लिंगराज टेम्पल के पास काफी सारे प्रॉपर्टीज है जो ऑलरेडी रिस्क में है। मतलब जो 1500 एकर्स ऑफ लैंड है उसमें कई सारा जो है ऑलरेडी एंक्रोच्ड है। ऐसे के पास कंट्रोल है पर ऐसे ये सब के बारे में कुछ कर नहीं पाता है। और ओडिशा गवर्नमेंट एक्चुअली लिंगराज टेम्पल को प्रिसर्व करना चाहते हैं, और अगर उनके पास पावर नहीं है तो ये प्रिसर्व करके क्या करेगा? मतलब देखिए, पैसे खर्च कर रहा है ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट, प्रिसर्व करना चाह रहा है ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट, टेम्पल है ओडिशा में, पर ऐसे का कंट्रोल है। इसलिए इन्होंने इस तरह एक ऑर्डिनेंस लेके आया ताकि एक पावरफुल कमेटी बना दिया जाए और फंड बना दिया जाए ताकि इस टेम्पल को 100% प्रिसर्व करे। नाउ द ऑर्डिनेंस को पास किया गया दिसंबर 15 2020 को, and the ordinance vested the management of the temple in a 15 member committee that will administer the temple and its properties. तो टेम्पल का प्रॉपर्टीज को या टेम्पल का डे टू डे अफेयर्स को मैनेज करने के लिए 15 मेंबर कमेटी को भी उन्होंने अपॉइंट किया। And since the assembly was not in session, new law was proposed to be enacted through the ordinance. Assembly session में नहीं था इसलिए वो ऑर्डिनेंस के पास ऑर्डिनेंस से पास हो गया। अब दोस्तों सेंटर इस ऑर्डिनेंस को अपोज क्यों कर रहा है? क्योंकि इस ऑर्डिनेंस में ऐसे कई सारे पॉइंट्स हैं जो सेंटर का ancient monuments and archaeological sites and remains act के प्रोविजंस को वायलेट करता है। अब हम देखेंगे एक एक पॉइंट करके सेंटर का कहना क्या है। सेंटर ने ऑलरेडी ओडिशा को एक लेटर भेजा कि आपके ऑर्डिनेंस में फॉलोइंग प्रोविजंस हमारे लॉ को वायलेट करता है। और मैंने आपको पहले ही बोला था, अगर एक central law and state law के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है तो सेंट्रल लॉ ऑलवेज प्रिवेल करेगा। सबसे पहले सेंटर ने यह बोला जितने टेम्पल्स को या फिर मॉन्यूमेंट्स को आप प्रोटेक्ट करने का, प्रिजर्व करने की बात कर रहे हो, वो ऑलरेडी सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स है। तो सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स के ऊपर लॉज बनाने का लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस आपके पास नहीं है, because it violates the provisions of AMASR Act 1958। First point. दूसरा, आप पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स जो है एक मैनेजिंग कमेटी को दे रहे हो। मैंने आपको पहले बोला था ना 15 मेंबर मैनेजमेंट कमेटी को, ये भी ठीक नहीं है। जब आप एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स एक मैनेजिंग कमेटी को दे रहे हो तो उससे ड्यूअल एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज बन रहा है, क्योंकि already archaeological survey of India एक एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है। सेकंड पॉइंट। अब तीसरा point, the ministry pointed out that clause 15 clause 2 of the ordinance has a provision for retail shops for sale of commodities inside और outside of the temples. देखिए, मैंने आपको बोला था इनका जो 700 करोड़ प्रोजेक्ट में काफी सारे डेवलपमेंट प्लान्स इंक्लूडेड है, उसमें इन्होंने यह भी लिखा है कि टेम्पल के अंदर और बाहर सेल ऑफ कमोडिटीज होगा, बेसिकली रिटेल शॉप्स को प्रमोट करेंगे ताकि जो पिलग्रिम्स हैं उनको कुछ सामान वगैरह खरीदना है तो वो खरीद सकता है। ये भी ठीक नहीं है क्योंकि एज पर AMASR act ये monument should not be used for any other purposes. एक सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट को कोई और पर्पस के लिए यूज नहीं करना है AMASR act के अनुसार। तो अगर आप रिटेल शॉप्स खोल रहे हो वो भी AMASR act को वायलेट कर रहा है। अगला, As per clause 17 clause 3 of the Odisha Ordinance, Managing Committee will oversee the lease or sale of movable or immovable property. मैंने आपको बोला था ना एक फंड क्रिएट करेंगे और फंड के लिए पैसे कहां से आएंगे, टेम्पल का जो मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी से जो इनकम आएंगे उसी से फंड भरेंगे, ऐसा लिखा है ऑर्डिनेंस में। पर देखिए मिनिस्ट्री ने यह बोला मूवेबल प्रॉपर्टी में आर्कियोलॉजिकल और आर्टिस्टिक ऑब्जेक्ट भी तो आ सकता है भाई। आप टेम्पल का आर्कियोलॉजिकल और आर्टिस्टिक और कुछ एंटिक्स को बेचेगा तो नहीं, तो ये भी प्रॉब्लम है। फिर 22 clause of the ordinance which provides for certain powers to the temple committee to undertake repairs for the archaeological for which the Archaeological Survey of India is responsible. मतलब देखिए ऑर्डिनेंस का एक क्लॉज में यह भी लिखा है अगर चाहिए तो टेम्पल का कुछ रिपेयर्स भी हम अंडरटेक करेंगे, कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे, ये तो बिल्कुल अलाउड नहीं है क्योंकि टेम्पल का अगर कुछ मॉडिफिकेशन करना है, कंस्ट्रक्शन में कुछ चेंज करना है, ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और ऑर्डिनेंस में यह भी लिखा है स्पेशल दर्शन पेमेंट के बारे में, जैसे कि बड़े-बड़े टेम्पल्स में होता है ना दोस्तों, फॉर एग्जांपल तिरुपति टेम्पल में अगर आप स्पेशल दर्शन वाला टिकट लोगे तो आपको क्यू में खड़े होने की जरूरत नहीं है, आपके लिए एक स्पेशल क्यू होगा, जैसे वीआईपीज वगैरह आते हैं ना उनके लिए स्पेशल दर्शन क्यू है, उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पेमेंट देना पड़ेगा। तो इस ऑर्डिनेंस में ऐसा एक पॉइंट है स्पेशल दर्शन पेमेंट का, वो भी वायलेशन है क्योंकि जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं जो सेंट्रली प्रोटेक्टेड है उसके लिए पब्लिक को फ्री एक्सेस होनी चाहिए, ऐसा AMSR एक्ट में लिखा है, तो इसको भी आप वायलेट कर रहे हो। फिर the ordinance also provides for repair and construction of new buildings while the centre conducted that constructions can only be allowed by the National Monuments Authority. ये मैंने आपको पहले ही बोला था, कोई भी कंस्ट्रक्शन आपको करना है तो नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी का परमिशन चाहिए। ऑर्डिनेंस में अगर आप स्टेट गवर्नमेंट को ये पावर दे रहे हो तो अगेन ये AMSR एक्ट को वायलेट कर रहा है। तो कुल मिला के आप समझ गए ना दोस्तों, ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के थ्रू Lingaraj Temple एंड और जो टेम्पल्स है उनका कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन पावर अपने पास रखना चाहता था। पर जैसे Central Government को ये पता चला, बेसिकली जो यूनियन मिनिस्ट्री को पता चला, उन्होंने ऑब्जेक्शंस डाला, क्योंकि AMSR एक्ट के अंडर आपके ऑर्डिनेंस में मैक्सिमम प्रोविजंस जो है वो गलत है, हमारे एक्ट को वायलेट कर रहा है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.